हेलो माय डियर वंस, आज इस video में मैं बात करने वाली हूँ जीवन के लक्ष्य के बारे में, गोल्स के बारे में। नया साल आने वाला है और ये टाइम होता है जब लोग ना अपनी लाइफ के गोल सेट करने शुरू कर देते हैं। न्यू ईयर का रिजोल्यूशन भी तो लेना होता है ना, सब लेते हैं तो फिर हमें भी लेना होता है, क्योंकि ट्रेंड के साथ तो चलना ही है ना। अभी कोई एक गाना चल जाए तो बस सब अपनी रील बना बना कर उस पर डालेंगे, क्योंकि ट्रेंड के साथ नहीं चले तो फिर आउटडेटेड से लगेंगे। तो अब न्यू ईयर आ रहा है तो ये तो टाइम है, नई नई डायरी आ गई है मार्केट में, अरे नए साल के गोल नहीं सेट किए तो फिर क्या ही सेट किया। लोग पूछेंगे तुम्हारा न्यू ईयर रिजोल्यूशन क्या है, तो फिर मेरे पास बताने के लिए क्या होगा, मेरे तो गोल्स ही क्लियर नहीं है। तो मुझे एक्चुअली लोगों को भी दिखाना है कि मेरे गोल्स ये हैं, और मुझे अपने आप को भी बहकाना होता है कई बार कि मेरे गोल्स ये हैं। बेसिकली असलियत तो जो इन दिनों में गोल सेट किए जाते हैं उसकी यही होती है, क्योंकि वास्तविक गोल को सेट करने के लिए किसी नए साल का वेट नहीं करना होता। जितने भी बड़े अचीवर्स होते हैं उन्होंने कहीं ऐसा कभी भी नहीं कहा है कि दिसंबर के महीने में ही हमारे गोल सेट होते हैं और बस फिर नए साल पर ही हम प्रण लेते हैं और फिर ही हम श्री गणेश करते हैं, उन अचीवमेंट्स के लिए आगे प्रयास करते हैं। नहीं, ये कहीं पर भी मेंशन नहीं है। हर अचीवर ने कहा है कि आपके पास आपके स्पेसिफिक गोल होने चाहिए, आपको पता होना चाहिए कि आपको ज़िंदगी में क्या चाहिए, उसके लिए क्या प्रयास करने पड़ेंगे, क्या-क्या मुश्किलें आ सकती हैं और किस तरह से आप मुश्किलों को पार कर कर उस लक्ष्य को हासिल करेंगे और सफलता का स्वाद चखेंगे। ये तो सबने कहा है, लेकिन ये किसी ने नहीं कहा कि नया साल आने से पहले ही बस बेस्ट टाइम होता है। ये तो एक्चुअली एक ट्रेंड है, एक भेड़ा चाल है। तो भेड़ें झुंड में चलती हैं तो झुंड में तो सभी को चलना होता है। तो इस साल आप ना थोड़ा झुंड से अलग चलकर देखो, और जब भी उस ट्रेंड को फॉलो करने के लिए अपनी डायरी पेन लेकर बैठो और कुछ गोल सेट करने के लिए सोचो, तो हमेशा ये सोचो कि क्या ये वास्तव में वही गोल है जो 15 जनवरी तक आते आते या हार्डली 31 जनवरी तक आते आते फीके नहीं पड़ जाएंगे, ये कहीं इस ब्रह्मांड में गोल गोल तो नहीं घूम जाएंगे। आपको इस बात की क्लैरिटी होनी चाहिए, क्योंकि इस टाइम पर तो बड़े जोश में आप कुछ भी सेट कर सकते हैं। लोग एक्चुअली अपनी जो उनकी इच्छाएं होती हैं उससे भी बहुत बड़ा बड़ा, क्योंकि लोगों ने सुना होता है ना विजन बोर्ड तैयार करना है, गोल सेट करने हैं, जितना बड़ा सोचोगे, जितना बड़ा लक्ष्य जो है ना आप निर्धारित करोगे, बस उतने बड़े आप बन जाओगे। एक्चुअली बड़ा सोचने से, बड़े गोल सेट करने से कोई बड़ा बनता ही नहीं है कभी। लेकिन उस ट्रैप में बहुत सारे लोग फंस जाते हैं।
जो एक्चुअली अपनी कैपेबिलिटीज़ को, अपने अंदर की जो स्ट्रेंथ है, वीकनेसेस हैं, उन्हें देखे बिना ही एक्चुअली बहुत सारे बड़े बड़े गोल सेट कर लेते हैं, अपना विजन बोर्ड तैयार कर लेते हैं और फिर छोटे मोटे प्रयास से कोई बड़े चमत्कार की उम्मीद करने लग जाते हैं। मैं यहाँ पर goal setting को बिल्कुल भी डिस्करेज नहीं कर रही हूँ। मैं यहाँ पर ये बिल्कुल नहीं कह रही हूँ कि ये टाइम बिल्कुल ही गलत है, आप गोल मत सेट कीजिए या आपको गोल सेट नहीं करने चाहिए। मैं ये कह रही हूँ कि इस टाइम पर अगर आप गोल सेट कर रहे हैं, आप ट्रेंड के साथ भी जाना चाहते हैं, तो इस बार आप एक पॉजिटिव माइंडसेट के साथ, एक पॉजिटिव साइकोलॉजी के साथ, यहाँ पर साइकोलॉजिकल स्ट्रेंथ के साथ गोल सेट करेंगे, जिन्हें आप 15 जनवरी आए, 31 जनवरी आए, या फिर वो वैलेंटाइन वीक आए, या फिर होली के रंगों में कहीं उड़ जाए, या फिर कोई और महीने में कहीं किसी त्यौहार में गुम हो जाए, वो गोल नहीं होने चाहिए। वो गोल ऐसे होने चाहिए जो ज़िंदगी में आपको आपकी चाहतों की बुलंदियों तक पहुंचाते, जो भले ही कोई भी त्यौहार की खुशी आए या फिर किसी भी तरीके का कोई ऐसा क्षण आए जिसमें आपकी आँखें नम हो जाएँ, लेकिन वो गोल बस वो गोल ही रहे आपका लक्ष्य। वो लक्ष्य ना तो आपकी नज़र से दूर हो और ना ही आपके जिगर से दूर हो। वो आपकी नज़र के सामने भी है और आपके जिगर के पास भी रहे और आपके प्रयासों में भी रहे। तो जब हम इस पॉजिटिव माइंडसेट के साथ इस बार अपनी goal setting करेंगे तो हम सबसे पहले प्रैक्टिकल सोचेंगे। एक इंसान को पॉजिटिव से ज़्यादा प्रैक्टिकल सोचना चाहिए, क्योंकि पॉजिटिव थिंकिंग कई बार आपको अनरियलिस्टिक वे में कहीं और ले जाती है और आपको फंसा देती है। लेकिन जो आपकी प्रैक्टिकल थिंकिंग होती है वो मुश्किल क्षणों में भी आपको किसी समाधान की तरफ ले जाती है। तो आपको ये समझना है कि आपकी जो काबिलियत है, जो आपकी स्किल्स हैं, जो आपकी स्ट्रेंथ है, जो आपकी क्वालिटीज़ हैं, उन्हें सबसे पहले लिखिए। फिर जो आपके अंदर आपने वीकनेसेस, आपकी जो लिमिटेशंस हैं, उन्हें नोटिस किया है, उन्हें लिखिए। दोनों को लिखिए और लिखने में बिल्कुल मत हिचकिए, क्योंकि अगर आप अपनी लिमिटेशंस को लिखने में हिचकेंगे तो एक्चुअली आप अपने आप को पूरा समझ नहीं पाएँगे और आप अपने लिए कोई भी उल्टा सीधा गोल सेट कर लेंगे और फिर वो अचीव होगा नहीं और आप और डिसअपॉइंटमेंट का शिकार हो जाएँगे। तो आपको ऑनेस्ट रहना है। गोल वोल अभी मत बनाइए, अभी पहले अपनी स्ट्रेंथ और अपनी वीकनेसेस लिखिए और फिर लिखिए आपके पास क्या-क्या रिसोर्सेज अभी अवेलेबल हैं।
फिर आप ये देखिए कि आपके आसपास अभी क्या-क्या अपॉर्चुनिटीज़ हैं। फिर आप देखिए कि आपके पास अभी और क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, क्या चैलेंजेस आपकी लाइफ में हैं। ये सब कुछ आप लिख लीजिए। जब आपने अपनी स्ट्रेंथ लिख ली, आपने अपनी वीकनेसेस लिख ली हैं, आपने अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़, अपॉर्चुनिटीज़, अपने रिसोर्सेज के बारे में सब कुछ इस तरीके से लिख लिया है, तो बेसिकली आपने ना अपने जीवन का एक स्केच सा बना लिया है। अब ज़रा इस पर बहुत अच्छी तरीके से नज़र डालिए। तो ये तो हो गया आपके लिए, आपके रेफरेंस में। फिर लिखिए ज़रा आपके फैमिली भी तो है ना, आप अकेले थोड़ा ना इस दुनिया में। तो फैमिली का पॉइंट ऑफ व्यू से भी लिखिए कि फैमिली की आपको लेकर क्या एक्सपेक्टेशंस हैं, फैमिली के प्रति आपकी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ एंड ऑल क्या है, सब कुछ लिखिए। और जब आप अपनी इकोलॉजी के लिए यानी कि अपनी फैमिली के लिए भी ये सब कुछ उनके एक्सपेक्टेशंस का भी थोड़ा ध्यान रखते हैं, उनके प्रति जो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं या जो उनकी फाइनेंशियल कंडीशन, जो उनका सपोर्ट का लेवल है, इन सबको ध्यान में रखते हुए अब आपके सामने आपकी पूरी असलियत है। अब आपके सामने आपकी पूरी असलियत है। अब आप जो भी अपने लिए गोल सेट करेंगे वो प्रैक्टिकल ग्राउंड पे करेंगे, ना कि सिर्फ महज एक मोटिवेशनल आपने वीडियो सुनी, क्योंकि इस टाइम पर अब ये बाढ़ आने वाली है इस तरीके की वीडियोस की, goal setting की, जो आपको जोश से तो फ़ौरन भर देगी, लेकिन वो जोश मामूली से, मतलब एक वन परसेंट तो बहुत बड़ी फिगर हो गई है, उससे भी कम उसमें रह पाता है और धीरे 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 फेड होकर वापस आप सामान्य लाइफ में कुछ ही दिनों में लौटने लग जाते हैं। तो आपको जो है ना अपने जीवन में प्रैक्टिकल होकर चलना है। ज़रूरी नहीं है कि दूसरा कोई इंसान अपनी ज़िंदगी में जो गोल सेट कर रहा है बस बड़े की डेफिनेशन वही है, नहीं। आपकी ज़िंदगी का कोई भी गोल, एक गरीब आदमी है उसके लिए एक साइकिल खरीदना भी बहुत बड़ा लक्ष्य हो सकता है ना, और वहीं पर किसी इंसान के लिए शायद बी एम डब्ल्यू खरीदना भी कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। तो हर इंसान के जीवन का अपने ज़रूरतों, रिसोर्सेज, हर तरीके से जो भी उसके प्रैक्टिकल आसपास उसके एनवायरनमेंट में है, उस हिसाब से जीवन के प्रैक्टिकल गोल्स पहले सेट करना और उनको अचीव करना, ये एक इंसान को रियल कॉन्फिडेंस देता है। जब एक इंसान ग्रेजुअली अपने अंदर रियलिटी के बेस पर कॉन्फिडेंस अंदर गैदर करना शुरू करता है, तब जाकर उसकी रिस्क टेकिंग कैपेबिलिटीज़ बढ़ती है। क्योंकि अगर एक इंसान रियलिटी ग्राउंड्स पर अपने एफर्ट्स से कोई चीज़ अचीव कर लेता है तो उसका कॉन्फिडेंस एक्चुअली रियल होता है, उसे कहीं पर भी फेक करने की ज़रूरत नहीं हो रही होती है। फिर आपको धीरे-धीरे जो आपकी लिमिट है उसको बढ़ाना है। जैसे आप जिम में जाते हैं ना कि पहले दिन ही जाते थोड़ा ना कि आप 20 किलो का 30 किलो का डंबल उठा लेते हैं, पहले अपनी कैपेसिटी के हिसाब से टू के जी से स्टार्ट किया, फाइव के जी से स्टार्ट किया।
और फिर धीरे धीरे आप अपना वेट बढ़ाते जाते हैं। तो बिल्कुल ऐसे ही आपको अपनी जो लिमिट है उसे एक्सपैंड करना है, उसे बढ़ाना है। तो धीरे धीरे, अब उसके लिए ये नहीं है कि नया साल ही है, नया साल चला गया तो अब अगले साल का वेट करना है। अरे किसी भी महीने में, किसी भी तारीख पर, किसी भी समय पर गोल सेट कर लीजिएगा, लेकिन शुरुआत हमेशा प्रैक्टिकल तरीके से कीजिए। जब आप प्रैक्टिकल तरीके से इस तरीके से गोल सेट करेंगे रियलिटी बेस पर, तो वो जो रियल कॉन्फिडेंस आएगा, तो वहाँ पर क्या होगा कि आप उससे बहुत अच्छा एक अचीवमेंट वाली फीलिंग फील करेंगे। साथ ही साथ आप अपने आप को जब ये बार बार रिमाइंड कराते रहेंगे कि ये ज़िंदगी मेरी है, जो भी मेरी इच्छाएँ हैं, जो लक्ष्य हैं, उन्हें पूरा करने की ज़िम्मेदारी मेरी है, मुझे अपने हिस्से की पूरी ज़िम्मेदारी निभानी है। कई बार मेरी रेंज से बाहर चीज़ें होंगी, हो सकता है कि मेरा लक्ष्य दूसरों के पार्टिसिपेशन पर भी डिपेंड हो, कई बार ऐसे एक्सटर्नल फैक्टर्स हों जहाँ से सपोर्ट नहीं मिली तो वो उस टाइम पर अचीव ना हो, तो उसमें मेरा बैकअप प्लान क्या है। तो कई बार ऐसा भी होगा ना, ये सब चीज़ें आप ध्यान नहीं रखेंगे तो आप डिसअपॉइंटेड हो जाएंगे। तो इन सब चीज़ों का ध्यान में रखते हुए जब आप प्रैक्टिकल छोटे छोटे से गोल सेट कर कर कॉन्फिडेंस गेन करने लग जाते हैं, फिर अपने आप को ऐसे ही पॉजिटिव सजेशन दीजिए कि यस, मैं जब प्रयासों से इसको अचीव कर सकता हूँ तो मैं अपनी अब लिमिट्स को बढ़ाने जा रहा हूँ। मुझे पता है कि अभी ये मेरी कैपेसिटी से थोड़ी सी बाहर की बात है, मेरे रिसोर्सेज के रेंज से बाहर की बात है, सब है, लेकिन मैं कैलकुलेटेड रिस्क ले रहा हूँ। और जब भी आप ये बोलेंगे कि कैलकुलेटेड रिस्क, कैलकुलेटेड रिस्क यानी कि आपने पहले ही विजडम से सब कुछ हिसाब किताब लगा लिया है और आप जो है ना वहाँ पर एक ऐसा रिस्क ले रहे हैं जिसमें आप सेफ फील करेंगे। आप हर समय ये नहीं है कि आपने कोई कुछ अचीव करना चाहा गोल और अपने आप को एंग्जाइटी का शिकार बना लिया, आपकी रातों को नींद चली गई है, आपका एक बड़ा सा गोल सेट कर लिया और पता चला आपकी हेल्थ ही चली गई है। तो ऐसे भी गोल्स अचीव करके क्या करेंगे जहाँ पर आप अपनी हेल्थ, आपका चैन, सुकून सब खो देंगे। लेकिन जब आप थोड़ी थोड़ी लिमिट बढ़ाते हैं तो आपको पता भी नहीं चलेगा, बहुत ही जल्दी आपकी लिमिट बहुत ज़्यादा बढ़ गई होती है, है ना। बेस्ट एग्जांपल अगेन जिम का ही होता है। दो किलो से स्टार्ट करने वाला भी एक दिन बीस के जी वेट उठा सकता है, वो थर्टी टू फोर्टी के जी पर भी जा सकता है। लेकिन वो पहले दिन ही ऐसा ट्राई करेगा तो क्या होगा, डैमेज हो जाएगा, है ना, उसको इंजरी हो जाएगी, नुकसान हो जाएगा। तो हमेशा प्रैक्टिकल अप्रोच ज़िंदगी में अपनानी चाहिए। बहुत सारी ऐसी बड़ी बड़ी फिगर्स हैं जो बहुत ज़्यादा नीचे के लेवल से उठकर बहुत कुछ अचीव कर लिया, लेकिन उन्होंने ओवरनाइट नहीं किया, एकदम नहीं किया, कुछ दिनों में या कुछ महीनों में नहीं किया, सालों की मेहनत है। जो आप अभी देख रहे होते हैं वो उसके पीछे उनका बहुत सालों की मेहनत होती है, उनका हार्ड वर्क होता है, उनका विजडम, उनका टीम वर्क, उनके पास क्या रिसोर्सेज थे, उनको कैसा सपोर्ट मिला, उनकी एक्चुअली रियल में जो उन्होंने एक एक लम्हा जिया है उसे कोई भी मोटिवेशनल स्पीकर या कोई भी इंसान आपको बता ही नहीं सकता। सिर्फ और सिर्फ जो उनके अचीवमेंट्स हैं उसे हाईलाइट किए जाते हैं और उस अचीवमेंट्स को हाईलाइट कर कर अगर आप अपनी रियल कैपेसिटीज़ जो होती हैं, आपकी कैपेबिलिटीज़ जो आपकी स्किल्स हैं, उन्हें इग्नोर कर कर जस्ट एक जोश में भर जाते हैं और एकदम से बहुत ही कुछ बड़ा गोल सेट कर कर हाथ पैर मारना शुरू कर देते हैं, तो वहाँ पर मैक्सिमम लोगों को डिसअपॉइंटमेंट होता है। मैं ये नहीं कह रही कि हंड्रेड परसेंट लोगों को होगा। अगर आप बहुत ज़्यादा एफर्ट्स करेंगे या you know like आपको ऐसे सपोर्ट करने वाले मिल गए या कुछ इस तरीके से आपके लिए फेवरेबल हो गया तो वो हो भी सकता है, लेकिन ये हो भी सकता है, पॉसिबिलिटी है, हंड्रेड परसेंट रियलिटी बनेगा या नहीं है। लेकिन आप ये देखिए कि उस पॉसिबिलिटी के लिए आप क्या कीमत चुकाने के लिए तैयार हैं। आप अगर ऐसा नहीं हुआ तो खुद को कैसे संभालेंगे, मतलब रिस्क जो लें कैलकुलेटेड रिस्क लें। तो बड़ा सोचने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, सोचना तो बड़ा ही है, लेकिन उस बड़े को पहले छोटे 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 टुकड़ों में आप जो है ना टेस्ट कर कर देखिए। तो गोल भी ज़रूर बनाने हैं। गोल को बनाने का कोई बेस्ट टाइम नहीं होता। जिस टाइम आपने कुछ सोच लिया है, ठान लिया है सेट करने का, ज़िंदगी कुछ बनाने का, वही बेस्ट टाइम होता है। और सपने बस ऐसे होने चाहिए आपके जो आपके लक्ष्य बन सके और लक्ष्य के लिए जुनून आपके अंदर ज़िंदा रहे और वो किसी भी एक तारीख बीतने पर ठंडे ना पड़ सके। और दूसरों की नकल कभी नहीं करनी है कि दूसरा क्या कर रहा है, या हमने उस video में ऐसा सुना था, या मेरा कज़न ऐसा करा है, या मेरे फ्रेंड ने ऐसा किया है, या उन्होंने इतना अचीव कर लिया है। नहीं, हम अपनी ज़िंदगी से जितना मतलब रखेंगे उतना आप देखेंगे, उतना जल्दी आप ज़िंदगी को बेहतर बेहतर और बेहतर तरीके से जीते जाएंगे। और आप एक के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा, तीसरे के बाद चौथा लक्ष्य बनाएंगे और ऐसा लगेगा कि बस आप लक्ष्य बनाते हैं और उसको अचीव करना जैसे आपके बाएं हाथ का खेल हो जाता है। लेकिन ये जिन लोगों के लिए है ना कि मैंने कोई डिसीजन लिया कि मुझे ये करना है और इसे सही साबित करना है, ये एक्चुअली काफ़ी सालों के एक्सपीरियंस के बाद आता है। वो हट्टीपना, ज़िद्दीपना कि बड़े-बड़े गोल बनाना, अपना सब कुछ दाव पर लगा देना और ये सब कुछ, ये पागलपन वाले जो गोल सेट करना वाला जो होता है एक हद तक, कहते हैं ना जुनूनी हद तक, ये काफ़ी सालों के एक्सपीरियंस के बाद आप इस चीज़ को ट्राई कर सकते हैं। लेकिन जब अभी आपका बेसिक चीज़ें ही सेट नहीं होती हैं लाइफ में और उस टाइम पर आप इस तरीके के, से जुनूनी तरीके के गोल्स कुछ सेट कर लेते हैं, या फिर आप बहुत ज़्यादा ही एक्सपेक्ट कर लेते हैं अपने आप से, तो आप एक्चुअली कुछ भी अचीव नहीं कर सकते। लोग एक्चुअली ज़्यादा ही बड़े गोल सेट कर लेंगे ना, इतना वेट लूज़ करना है, ये रिश्ते सुधारने हैं, ये फाइनेंस इतना बढ़ जाना चाहिए मेरा, इतना मेरे को वेल्थ और बनानी है, इतना यहाँ घूमने जाना है, ये अपने लिए करना है, वो करना है। तो बहुत बड़े-बड़े बहुत सारे गोल्स एक साथ इकट्ठे करने से, सेट करने से और बस कुछ दिनों के लिए अपने अपना हवा भर लेने से और फिर फुस हो जाने से कुछ भी नहीं होगा। तो आपको समझना होगा अच्छी तरीके से कि प्रैक्टिकल ग्राउंड्स पर जितना आप सोचेंगे उतना ज़्यादा आपके अंदर वो जोश और जुनून मेंटेन रहेगा और आप खुश रहेंगे। तो उम्मीद करती हूँ ये क्लियर मैसेज आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। और इस बार जब आप अपने गोल सेट करने जा रहे हैं तो इन प्रैक्टिकल बातों का ज़रूर ध्यान रखेंगे ताकि आपका जो लक्ष्य है वो हमेशा आपकी नज़र के सामने, जिगर के पास रहे और आपके प्रयासों में वो जो आपके अंदर जुनून है वो आपको महसूस होता रहे और आपका जो भी लक्ष्य है वो आप ज़रूर से पालें। All the best.